दोस्तों, भारत के अंदर लगातार सरकार जो है वो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को बढ़ावा देने में लगी हुई है। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के अंदर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स जो होते हैं उनको वैल्यू एडिशन करके उनको अलग अलग प्रोडक्ट्स के अंदर ट्रांसफॉर्म किया जाता है, फिर उनकी मार्केटिंग कर कर उनको पैकेज, उनकी पैकेजिंग करके मार्केटिंग करके उनको बेचा जाता है और उनको एक्सपोर्ट भी किया जाता है। ऐसे में जो एक्सपोर्ट होता है ये कई सारा व्यापार जनरेट करता है, कई सारी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है और ऐसे में यहाँ पर इंटरनेशनल ट्रेड में भारत का जो हिस्सा है वो भी बढ़ता है। अब यहाँ पर जैसा कि हम जानते हैं हिस्टोरिक ज़माने से, अगर पुराने ज़माने से देखें तो जो स्पाइसेस हैं यानी कि मसाले, वो भारत के निर्यात का, एक्सपोर्ट का एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हिस्सा रहे हैं। और ऐसे में यहाँ पर मसाले जो है वो भी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, जो कि पैकेज प्रोडक्ट्स के रूप में अलग अलग जगहों पर एक्सपोर्ट किए जाते हैं, भारत में बेचे जाते हैं और उनको कंज्यूम किया जाता है। ऐसे में यहाँ पर इन मसालों को लेकर कुछ शिकायत सामने आई है, कुछ यहाँ पर ऐसे मामले सामने आए हैं कि यहाँ पर कुछ आपको कंटेमिनेशन यानी कि कुछ मिलावट और खतरनाक यहाँ पर केमिकल्स का मिलावट का मामला सामने आया है। ऐसे आरोप यहाँ पर hong kong और singapore के द्वारा लगाए गए हैं और उन्होंने MDH और Everest मसालों को बैन कर दिया है। तो देखते हैं दोस्तों पूरा मामला क्या है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और आप हैं मेरे साथ let's crack UPSC CSE Unacademy में, और देखते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है, क्यों इतने गंभीर आरोप यहाँ पर MDH और Everest के ऊपर लगे हैं। तो कहता है कि यहाँ पर singapore और hong kong ने बैन कर दिया है MDH और Everest मसालों को। अब यहाँ पर बात हुई singapore और आ, singapore और hong kong की। इसके अलावा अगर बात करें यूएस की, तो यूएस ने भी पिछले छह महीनों में बताया जाता है कि MDH मसाले जो हैं उनका जो कंसाइनमेंट है, उनकी जो शिपमेंट्स है, उनमें से एक तिहाई शिपमेंट को यूएस ने यहाँ पर रिजेक्ट किया है, ठीक है। और अगर इसकी बात करें, इसके अलावा कहता है कि singapore, hong kong, यूएस के अलावा कुल मिलाकर यहाँ पर कम से कम पांच कंट्रीज आपको ऐसी देखने को मिलेंगी जिन्होंने यहाँ पर MDH और Everest के मसालों के अंदर कंटेमिनेशन है, कुछ मिलावट है, ऐसे मामलों में जांच करने की और इन्वेस्टिगेशन करने के कदम यहाँ पर उठाए हैं। जैसे कि अगर बात करें, यहाँ पर अगर बात करें पिछले कुछ दिनों में हमें देखने को मिला है कि जो मिलावट का सिलसिला है और कुछ प्रोडक्ट्स जो है जिनको हेल्दी बोलकर बेचा जाता है लेकिन वो एक्चुअल में हेल्दी नहीं होते, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। ऐसे में यहाँ पर नेस्ले का भी मामला सामने आया था, जिसके अंदर नेस्ले जो है भारत के अंदर, अफ्रीकन कंट्रीज के अंदर, साउथ साउथ जो एशियन कंट्रीज हैं उनके अंदर जो अपना प्रोडक्ट बेचता है उनके अंदर शुगर की मात्रा काफ़ी ज़्यादा मिलती है, जबकि यूरोपियन कंट्रीज में कम मिलती है। और ऐसे में यहाँ पर MDH मसालों का भी यहाँ पर कंटेमिनेशन का मामला सामने आता है। तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पर जो फूड रेगुलेटर्स हैं वो भी कहीं ना कहीं कटघरे में खड़े होते हैं कि आखिर फूड रेगुलेटर्स कर क्या रहे हैं। जैसे भारत के अंदर आपको एफएसएसएआई देखने को मिलता है, तो आखिर क्यों एफएसएसएआई की नाक के नीचे सारी चीज़ें होती हैं, ये भी सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं। तो MDH के मामले में अगर देखें और इसके अलावा नेस्ले का भी मामला देखें तो ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा कई ऐसे प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे जिनके अंदर समय समय पर आपको देखने को मिलता है कि हेल्दी प्रोडक्ट कहकर बेचा जाता है, लेकिन वो हेल्दी एक्चुअल में नहीं होते हैं। जैसे कि अगर बात करें, जैसे हॉर्लिक्स हो गया, बॉर्नविटा हो गया, ये भी जो ड्रिंक्स हैं, इनको भी हेल्दी बेच बोलकर मार्केट किया जाता है, लेकिन एक्चुअल में ये हेल्दी नहीं होते, शुगर कंटेंट बहुत ज़्यादा इनमें होता है। इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अगर बात करें यहाँ पर MDH मसाले की, ठीक है, स्पेशल स्पेसिफिकली, तो MDH मसालों का ये मामला यहाँ पर कैसे सामने आता है। कहता है कि MDH मसालों की अगर यहाँ पर देखें तो कहता है 5 अप्रैल को hong kong का जो सेंटर है फॉर फूड सेफ्टी है, इसने यहाँ पर MDH जो मसाले थे इसके तीन वेरिएंट्स जैसे कि मसाला करी पाउडर, सांबर मसाला और कड़ी पाउडर मसाला और साथ में यहाँ पर फिश कड़ी मसाला, इनको यहाँ पर बैन कर दिया है। और ऐसे में singapore ने भी ये कदम उठाए। इसके अलावा बाकी कंट्रीज की अगर बात करें, जैसे यूएस का हमने देखा, उसके अलावा यहाँ पर अगर हम अपने ही आस पड़ोस में देखें तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा कि हमारे पड़ोसी देशों ने भी ऐसे कदम उठाए हैं कि जो इन मसालों के मामले में इसको लेकर सतर्क हैं और यहाँ पर जांच करने के तरीके आदेश अपने अपने देश के अंदर दे चुके हैं। जैसे अगर बात करें तो कहता है कि भाई मालदीव्स आपको देखने को मिलेगा, ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश है, जो, जो कि हमारे पड़ोसी ही देश मालदीव्स और बांग्लादेश आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। कहता है कि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया जो है इस पूरे मामले के अंदर देख रहा है कि आखिर क्या यहाँ पर चल रहा है। <coughs> उसके अलावा मालदीव जो है, मालदीव ने भी इन स्पाइसेस की अपने देश के अंदर जो है उसकी सेल जो है सस्पेंड करने की बात यहाँ पर कही है। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर कहता है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश ने भी अपने देश के अंदर यहाँ पर जो कंपनीज हैं उनको ऐसे आदेश दिए हैं कि भाई इन प्रोडक्ट्स के अंदर किसी में ऐसा कंटेमिनेशन हो सकता है, तो यहाँ पर जांच के आदेश यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर कि आखिर ये पूरा मामला क्या है, क्यों यहाँ पर किस चीज़ की कंटेमिनेशन है जो सारे देश इतने ज़्यादा सतर्क हो रहे हैं और कदम उठा रहे हैं जांच करने की, कोई बैन कर रहा है, एक्सट्रीम स्टेप उठा रहा है, ऐसा कौन सा सीरियस कंटेमिनेशन है, ये यहाँ पर देखते हैं। तो कहता है कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि भाई जो MDH के और Everest के मसाले हैं इनके अंदर एक केमिकल पाया गया है ethylene di ethylene oxide. कहता है जो ethylene oxide है ये एक पेस्टिसाइड है जो कि प्रोहिबिटेड है, यानी कि जिसका इस्तेमाल ऑलरेडी बैंड है, ऐसा पेस्टिसाइड यहां पर इस्तेमाल किया गया है जिसका नाम है ethylene oxide. और कहता है कि ये जो ethylene oxide है बेसिकली ये आपको कलरलेस देखने को मिलता है, फ्लेमेबल यानी कि ज्वलनशील होता है, और ये एक तरह के आपको देखने को मिलेगा, एक गैस के फॉर्म में आपको देखने को मिलता है, और ये मेडिकल डिवाइसेस को स्टेरलाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर गैस की फॉर्म में इस्तेमाल करें तो ये मेडिकल डिवाइसेस जो है उनको स्टेरलाइज यानी कि उनको आ, उनको आ, साफ सुथरा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कोई इस पर बैक्टीरिया वगैरह यहाँ पर ना हो, इन्फेक्शन से फ्री करने के लिए मेडिकल डिवाइसेस को इस्तेमाल किया जाता है ethylene oxide का। और इसके अलावा अगर यहाँ पर बात करें तो ये एक केमिकल के रूप में इस्तेमाल होता है, इंडस्ट्रियल यूज के लिए इस्तेमाल होता है, एग्रीकल्चर में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा यहाँ पर जो आपके आ, मसाले वगैरह हैं उसके अंदर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए, उनके अंदर जो माइक्रोब्स हैं, जो उनके अंदर बैक्टीरिया हैं, उनको खत्म करने के लिए, उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो जो माइक्रोबियल कंटेमिनेशन है यानी कि जो माइक्रोब्स हैं, बैक्टीरियाज हैं, उनको खाने में से खत्म करने के लिए भी, फूड में से खत्म करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि एक बैंड आपको पेस्टिसाइड देखने को मिलता है।
और ऐसे में यहाँ पर शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल बेसिकली किया जाता है और मसालों में यहाँ पर बताया जा रहा है कि भाई इसका इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि भाई ये ज़्यादा खतरनाक क्यों है? जैसे कि अगर यहाँ पर बात की गई है तो कहता है खतरनाक इसलिए है कि ये यहाँ पर बताया जाता है कि जो ethylene oxide है, जब आप इसका एक्सेस इस्तेमाल करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा जो कि परमिसिबल लिमिट है उससे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो इसके जो कुछ अवशेष बच जाते हैं, जो यहाँ पर इसके रेजिड्यूज बच जाते हैं, फिर वो कई सारे टॉक्सिक कंपाउंड्स की शक्ल ले लेते हैं और कई सारे हानिकारक कंपाउंड के रूप में, केमिकल्स के रूप में वो उभर कर सामने आते हैं, जिनमें से एक केमिकल कंपाउंड आपको देखने को मिलता है जिसका नाम है ethylene ग्लाइकॉल। तो ये कहता है कि अगर आप ethylene oxide को ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल करेंगे तो फिर वो यहां पर कन्वर्ट हो जाता है ethylene ग्लाइकॉल के अंदर, और ethylene ग्लाइकॉल एक हानिकारक सब्सटेंस है और ethylene ग्लाइकॉल ऐसा सब्सटेंस है जिसकी वजह से भारत का जो एक मामला सामने आया था जिसके अंदर भारत ने कफ सिरप जो था उसको एक्सपोर्ट करा था अलग अलग कंट्रीज के अंदर, जैसे कि कैमरून के अंदर, गाम्बिया के अंदर, इंडोनेशिया में और उज्बेकिस्तान में। भारत की तरफ से कफ सिरप जो था ये एक्सपोर्ट किया गया था और ऐसे में ethylene ग्लाइकॉल इस कफ सिरप के अंदर पाया गया था और इसको पीने की वजह से इन देशों के अंदर कंबाइन करके अगर बात करें तो लगभग 300 बच्चे जो थे उनकी मृत्यु यहाँ पर हो गई थी। तो यहाँ पर ethylene ग्लाइकॉल जो है वो एक हानिकारक सब्सटेंस है। यहाँ पर 300 बच्चों को जान गंवानी पड़ी अलग अलग देशों में। और ये जो कफ सिरप थे, अफसोसजनक बात है कि भारत से ही जो दवाइयां गई कफ सिरप के रूप में, वहां पर उसमें ये कंपाउंड था और वहां पर कई माँ पेरेंट्स को अपने बच्चों को बच्चों की जान गंवानी पड़ी। ऐसे में यहाँ पर सवाल उठता है कि भाई भारत के अंदर यहाँ पर जो रेगुलेटरी एनवायरनमेंट है, रेगुलेटरी जो इकोसिस्टम है, क्यों नहीं यहाँ पर इस तरह से जांच की जाती है? खाने के मामले में, दवाइयों के मामले में यहाँ पर किस तरह से ऐसे ढील हो जाती है? ये बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है और एक बहुत ज़्यादा सीरियस क्वेश्चन है सभी लोगों के लिए, भारत के सभी लोगों के लिए, क्योंकि ये छोटी मोटी बात नहीं है। भारत से कोई दवाई गई विदेश में और वहां पर पीकर कोई बीमार हो गया, उसकी मृत्यु हो गई, तो ये बहुत बड़ा भारत की जो इमेज है, इंटरनेशनल इमेज है, भारत की इमेज है फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड की, ठीक है, कि भाई भारत के अंदर लार्ज स्केल पर जेनेरिक दवाइयों का प्रोडक्शन होता है, साठ परसेंट दुनिया की जो वैक्सीन है वो भारत के अंदर मैन्युफैक्चर होती है। तो भारत की जो इमेज है वो फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड की इमेज है और ऐसे में यहाँ पर भारत से ही कोई दवाई एक्सपोर्ट होती है और उसको पीकर किसी बच्चों की मृत्यु हो जाती है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि हम अपने रेगुलेटरी इन्वायरमेंट को दुरुस्त करें और यहाँ पर पुख्ता कदम उठाएं कि किसी भी प्रकार की कंटेमिनेशन जो है वो यहाँ पर बर्दाश्त नहीं की जाएगी, चाहे खाने के मामले में हो चाहे दवाइयों के मामले में हो। तो ऐसे में यहाँ पर जो मसालों में कंपाउंड पाया गया है, बताया जाता है कि वो ethylene ग्लाइकॉल की शक्ल ले लेता है और ये वही कंपाउंड है जिसकी वजह से कफ सिरप पीने की वजह से अलग अलग देशों में तीन सौ बच्चे हैं उनको जान गंवानी पड़ी। और इसके अलावा अगर ethylene ग्लाइकॉल का लॉन्ग टर्म एक्सपोजर हो जाए तो ऐसे में यहाँ पर कैंसर जैसी बीमारियां भी हो सकती है, जैसे कि लिम्फोमा और ल्यूकेमिया, ये कैंसर के आपको एक प्रकार देखने को मिलेंगे। ये बीमारियां इसके ethylene ग्लाइकॉल के लॉन्ग टर्म एक्सपोजर से, यानी कि लंबे समय तक अगर, अगर आप लेते हैं, आपके शरीर में जाता है तो कैंसर जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं।
उसके अलावा यहाँ पर कहता है कि भाई सेम चीज यहाँ पर यूरोप के द्वारा भी उठाई गई थी, ऐसे कदम यूरोप के द्वारा उठाए गए थे। यहाँ पर इन मसालों को लेकर जहां तक बात है कि भाई भारत के जो मसाले हैं इसके अंदर आपको ethylene oxide देखने को मिला है, ऐसे जो यूरोपियन फूड रेगुलेटर्स हैं उन्होंने ऐसी चेतावनी यहाँ पर पहले दी थी। और 2020 से 2024 के बीच में यहाँ पर यूरोपियन फूड रेगुलेटर्स ने, यूरोपियन फूड सेफ्टी अथॉरिटी ने यहाँ पर बताया कि भाई ऐसे जो कंपाउंड है इन मसालों के अंदर ऐसे कंपाउंड है जो कि कैंसर कॉज कर सकते हैं, कैंसर का कारण बन सकते हैं, ऐसी चेतावनी ऑलरेडी यूरोपियन फूड रेगुलेटर देता रहा है। अब यहाँ पर देखते हैं कि आखिर जो MDH है उसने इस पर क्या सफाई दी है, जो मसालों की कंपनी है उसने यहाँ पर क्या बोला है वो देखते हैं। कहता है कि इन्होंने कहा है कि भाई MDH कहती है कि सारे आरोप जो हैं कि हमारे सब मसालों के अंदर ethylene oxide है, ये सारे बेसलेस आर्ग्यूमेंट्स हैं, बेसलेस एलिगेशन है और इनमें किसी भी प्रकार की सच्चाई यहाँ पर नहीं है, क्योंकि हम किसी भी स्टेज में अपने मसालों का जो प्रोडक्शन करते हैं तो हमारे मसालों के प्रोडक्शन में किसी भी स्टेज में यहाँ पर किसी भी प्रकार का इस्तेमाल, किसी भी प्रकार के ethylene oxide compound का इस्तेमाल नहीं होता है। तो ये कहते हैं हम अपने जब भी मसाले बनाते हैं तो ethylene oxide का हम किसी भी स्टेज में इस्तेमाल ही नहीं करते, तो यहाँ पर कंटेमिनेशन होने का सवाल नहीं उठता। और दूसरी तरफ ये सवाल खड़ा करते हैं hong kong और singapore के जो फूड रेगुलेटर्स हैं उनके ऊपर ही, ये कहते हैं कि भाई यहाँ पर hong kong और singapore के जो फूड रेगुलेटर्स हैं उन्होंने भारत के स्पाइस बोर्ड के साथ और भारत का जो फूड रेगुलेटर है FSSAI, इसके साथ किसी भी प्रकार की रिपोर्ट या फिर किसी भी प्रकार का कम्युनिकेशन यहाँ पर एस्टैब्लिश नहीं करा, ना ही किसी प्रकार की रिपोर्ट जो है वो शेयर करी है कि भाई इतने प्रकार का इस प्रकार से ये समस्या थी, ऐसा कंटेमिनेशन था। तो भारत के फूड रेगुलेटर के साथ और स्पाइस बोर्ड के साथ यहाँ पर hong kong और singapore ने जो रिपोर्ट है उसको सबमिट नहीं किया और यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये सब आरोप बेबुनियाद है, ऐसा यहाँ पर MDH का आरोप है। इसके अलावा अगर बात करें भारत ने इस पर, क्योंकि भारत ने क्योंकि hong kong singapore ने एक बड़ा कदम यहाँ पर उठा लिया, भारत से जाने वाले जो एक्सपोर्ट है मसालों का उसको ही बैन कर दिया, तो ऐसे में यहाँ पर भारत की तरफ से क्या कदम उठाए गए, तो यहाँ पर यह कहा गया कि भाई singapore और hong kong जाने वाले जितने भी प्रकार के एक्सपोर्ट्स होंगे खाने से रिलेटेड खासतौर पर, उनको यहाँ पर स्पेसिफ स्पेसिफिकली उनको एनालाइज किया जाएगा, उनको यहाँ पर टेस्ट किया जाएगा अलग से। इसके अलावा यहाँ पर यह कहा गया है कि भाई 30 अप्रैल को भी सर्कुलर जारी किया गया था यहाँ पर और कहा गया कि भाई यहाँ पर वॉलंटरी टेस्टिंग की जाएगी ethylene oxide की खाने, जैसे कि जो रॉ मटेरियल, जो रॉ स्टेजेस हैं, ठीक है, रॉ और फाइनल स्टेजेस के अंदर यहाँ पर चेक किया जाएगा कि ethylene oxide की कंटेमिनेशन तो किसी चीज में यहाँ पर नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा आप फूड को स्टेरलाइज करने के लिए, यानी कि फूड को माइक्रोब से और बैक्टीरिया से फ्री करने के लिए आप अलग अलग प्रकार के मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी केमिकल्स के बजाय आप यहाँ पर और क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि आप स्टीम यानी कि भाप देकर भी आप प्रोडक्ट को, फूड को स्टेरलाइज कर सकते हैं। इसके अलावा इरेडिएशन यानी कि किसी प्रकार की रेडिएशन का आप इस्तेमाल करके, जैसे यूवी रेडिएशन से बोला जाता है कि बैक्टीरिया जो है वो मर जाते हैं, तो इस तरह के इरेडिएशन का भी, रेडिएशन का इस्तेमाल कर कर आप खाने को स्टेबलाइज यहाँ पर स्टेरलाइज कर सकते हैं। अब ऐसे में यहाँ पर अगर बात करें लोगों की तरफ से भी चिंता खड़ी होती है कि भाई आखिर ऐसे मामले निकलकर क्यों सामने आते हैं, जब देश के अंदर एक इतने बड़े लेवल पर आपको फूड रेगुलेटर देखने को मिलता है तो उनकी ड्यूटी है कि देश के अंदर किसी भी प्रकार का कंटेमिनेशन, कोई अडल्ट्रेशन जैसी चीज़ें ना हो, क्योंकि फूड रेगुलेटर आखिर बने ही इसलिए हैं। और भारत क्योंकि सपना देखता है कि भारत एक हब बनेगा जहां पर आपको फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज मिलेगी, एफएमसीजी कंपनीज भारत के अंदर और खुलेगी, बहुत स्कोप है भारत के अंदर जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं उनको वैल्यू ऐड करके अलग अलग प्रकार के फूड प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करने का, और इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी और एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा। तो ऐसे में यहाँ पर फूड रेगुलेटर की जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो कहता है कि अगर यहाँ पर लोकल सर्वेस की बात करें तो कहता है कि 70% लोग जो हैं इस चीज़ के लिए आ, उनको चिंता रहती है कि भाई किस प्रकार के मसाले देश के अंदर कई लोकल मार्केट्स के अंदर भी मिलावटें काफ़ी ज़्यादा होती है और वो पैकेज फूड नहीं है, उनकी जिम्मेदारी कौन लेगा, उनको भी यहाँ पर देखना चाहिए कि किस प्रकार जो बाज़ारों में खुले मसाले और बाकी प्रोडक्ट्स बिकते हैं उनके अंदर क्या अडल्टरेशन हो रही है क्या नहीं हो रही, इसको भी यहाँ पर देखना चाहिए। तो इसलिए कहते हैं कि भाई लोग जो है मसालों की क्वालिटी और सेफ्टी को लेकर ऑलरेडी 70% लोगों ने कहा कि वो आपको चिंतित मिलेंगे। इसके अलावा एफएसएसएआई की कैपेसिटी के लिए बारे में अगर बात करें, एफएसएसएआई की इफेक्टिविटी के बारे में बात करें, यानी कि भारत के फूड रेगुलेटर को लेकर 36% जो लोग हैं वो कहते हैं कि भाई यहाँ पर इनको कॉन्फिडेंस इतना नहीं है कि भारत के फूड रेगुलेटर इतने ज़्यादा इफेक्टिव है। ऐसे में यहाँ पर 36% लोगों को शक है कि भारत के फूड रेगुलेटर इतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। उसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें कि भाई एफएसएसएआई जो है ऑलरेडी यहाँ पर अलग अलग स्टेट्स जो रेगुलेटर हैं, स्टेट्स के अंदर फूड को जो रेगुलेट करते हैं, फूड सप्लाई को और इन सब चीज़ क्वालिटी को, तो ऐसे में यहाँ पर उनको भी कहा गया है कि एफएसएसआई के द्वारा कि वो ethylene oxide का यहाँ पर कंटेमिनेशन है या नहीं उसको देखें। इसके अलावा यहाँ पर कहता है कि भाई वन फोर्थ जो सैंपल है, ठीक है, यहाँ पर बताया जाता है कि वन फोर्थ फोर्थ जो सैंपल है, यानी कि लगभग एक चौथाई सैंपल लास्ट तीन साल में जो टेस्ट किए गए हैं उसमें आपको रेगुलेटरी स्टैंडर्ड जो हैं वो पूरे मीट होते हुए नहीं दिखते हैं। ये भी एक चिंता का विषय आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इसीलिए ज़रूरत है कि यहाँ पर 2024-25 के लिए कहा गया है कि भाई यहाँ पर नेशन वाइड जो है सर्विलेंस किया जाएगा फूड प्रोडक्ट्स का, कि पूरे देश के अंदर देखा जाएगा फूड प्रोडक्ट्स की क्वालिटी क्या है, कितना कंटेमिनेशन है, कितना नहीं है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर 2024-25 में देखी जाएगी। और क्योंकि बहुत ज़रूरी हो जाता है जब लास्ट तीन साल में अगर फूड प्रोडक्ट्स की एक चौथाई सैंपल क्वालिटी में अगर फेल कर जाए तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा यहाँ पर चिंताजनक है। तो ऐसे में ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखते हैं दोस्तों। और यहाँ पर जैसा कि आप जानते हैं अनअकैडमी के इस साल आपको रिकॉर्ड लेवल पर सिलेक्शन देखने को मिलते हैं और टॉप टेन के अंदर टॉप फोर कैंडिडेट्स आपको अनअकैडमी के लर्नर्स मिलते हैं, इंक्लूडिंग ए I R one. साथ में यहाँ पर इसी वजह से यहाँ पर इस सक्सेस को सेलिब्रेट करते हुए अनअकैडमी यहाँ पर लेकर आया है मंजिल 2024 ऑफर। और ऐसे में यहाँ पर जो प्राइसेस हैं कोर्सेज के उनको हिस्टोरिक लेवल पर यहाँ पर प्राइसेस आपको लो लेवल पर मिलेंगे। और आप 2025 की अगर तैयारी करना चाहते हैं तो कॉम्प्रिहेंसिव बैचेस अब यहाँ पर अगर आपको समस्या है कि भाई आपका मीडियम अलग है और मीडियम के हिसाब से आपको आ, कोई कोचिंग बढ़िया नहीं मिलती है, तो ऐसे में यहाँ पर अनअकैडमी पर हर प्रकार का, चाहे आपका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कुछ भी हो या फिर आपका मीडियम ओवरऑल कुछ भी हो, उसके हिसाब से यहाँ पर कोर्सेज आपको मिलेंगे। जैसे कि बाइलिंगुअल कोर्स आपको मिलेगा, सभी टॉप एजुकेटर्स आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे। सात मई से कोर्स की शुरुआत हो रही है। इसके अलावा यहाँ पर आपको इंग्लिश मीडियम बैच देखने को मिलता है। सरमन महराज सर और बाकी टॉप एजुकेटर की गाइडेंस में आप यहाँ पर इंग्लिश मीडियम बैच में एनरोल कर सकते हैं दो हज़ार पच्चीस के लिए। ये सात मई से कोर्स आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आपको लक्ष्य बैच हिंदी मीडियम का, यानी कि अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो भी आपके लिए बैच यहाँ पर लॉन्च हो चुका है और आप ऐसे में तैयारी कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ और टॉप एजुकेटर्स के साथ हिंदी मीडियम में। सभी बैचेस की जो यहाँ पर ड्यूरेशन होगी वो बारह महीने नहीं होगी, वो कितनी होगी? वो पंद्रह महीने होगी, यानी कि आपको तीन महीने एक्स्ट्रा दिए जाते हैं। ये सब इसलिए तीन महीने एक्स्ट्रा इसलिए दिए गए हैं दोस्तों क्योंकि ये देखा गया है कि यूपीएससी का सिलेबस कवर करने में हर स्टूडेंट को बारह से पंद्रह महीने यानी कि लगभग एक से डेढ़ साल का समय ही लगता है। और ऐसे में जब कई बार कोर्स खत्म होने लगता है तो बच्चे जल्दबाजी में चीज़ों को जल्दी जल्दी करने लगते हैं, तो बच्चे पैनिक ना करें, इसलिए यहाँ पर तीन महीने एक्स्ट्रा दिए गए हैं क्योंकि यहाँ पर प्रैक्टिकल रियलिटी को ध्यान में रखा गया है और इसलिए तीन महीने एक्स्ट्रा देकर आप अपनी तैयारी को अच्छे से, सिलेबस को सही से कंप्लीट यहाँ पर कर सकते हैं। और याद रखेंगे मंजिल कोर्स के अंदर यहाँ पर जीएस प्लस सीसैट भी कवर होता है, ठीक है। तो आपको इन सभी कोर्सेज में सीसैट भी मिलता है। और याद रखेंगे कोड लगाना होगा SMKLIVE। अगर आप किसी भी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं दो हज़ार पच्चीस के लिए, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कोई भी हो, कोड लगाएंगे SMKLIVE। इसके अलावा दोस्तों ऑप्शनल बैचेस हैं, ऑप्शनल बैचेस में भी आप एनरोल कर सकते हैं। हर प्रकार का ऑप्शनल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, इसमें आप एनरोल कर सकते हैं। कोड नहीं भूलेंगे, कोड लगाना होगा SMKLIVE, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आज देख सकते हैं कि भाई आज चार तारीख है और पांच मई को यानी कि कल यहाँ पर संडे को एक बहुत बड़ा टेस्ट होने जा रहा है। ऑल इंडिया लेवल का मॉक टेस्ट होगा। इसके अंदर आप पार्टिसिपेट करके अपनी रैंक डिसाइड कर सकते, रैंक देख सकते हैं। साथ में आप यहाँ पर एग्जाम जो होने वाला है उसके लिए यहाँ पर जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे वो आपको एग्जाम के लिए भी तैयार करेंगे। और ऐसे में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यूपीएससी लेवल के जो क्वेश्चन होंगे बिल्कुल उसी स्टैंडर्ड में, उसी पैटर्न में यहाँ पर सेट किया जाता है। तो भाई क्या पता कोई क्वेश्चन पेपर में डायरेक्ट भी आ जाए, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन सेट किए जाते हैं वो जो कंटेंट टीम है बहुत ज़्यादा बारीकी से चीज़ों को यहाँ पर क्वेश्चन को सेट करती है। तो ऐसे में आप अपनी जो रैंक है उसको ऑल इंडिया लेवल पर चेक कर सकते हैं। और सुबह साढ़े नौ बजे जीएस का पेपर होगा, ढाई बजे सीसैट का पेपर आपको देखने को मिलेगा, बिल्कुल जैसे एग्जाम होता है उसी फॉर्मेट में, ठीक है। तो कोड लगाना होगा SMKLIVE और बिल्कुल फ्री एनरोलमेंट है, बिल्कुल फ्री आप इसमें एनरोल कर सकते हैं और अपने आप को टेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी वीडियो जहां पर हमने भारत के इंपॉर्टेंट जो फूड रेगुलेटर्स हैं उनके बारे में कुछ चीजें जानी। इसके अलावा पूरा मामला क्या था ये एवरेस्ट और MDH का, इस चीज को भी हमने यहाँ पर देखा और ये क्यों एक सीरियस मुद्दा है, इसलिए ये भी चीज हमने यहाँ पर समझने की कोशिश करी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, पढ़ते रहेंगे दोस्तों, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।